हेलो दोस्तों, I am Pratyush, welcome back to our channel Studentkhabri, जहां मैं बात करता हूं आपकी यानी कि स्टूडेंट्स की। तो I am back one of the again review video of college, जो कि डीयू का अच्छा कॉलेज भी है, ramanujan college. तो इसके बारे में पूरी बात करने वाले हैं। इन शॉर्ट मैं आपको पूरा कैंपस टूर करवाने वाला हूं, ठीक है। इससे पहले हम इस पे जाएं यार, सब्सक्राइब बटन है, go and click on it कि जो भी नई वीडियो आएगी रिगार्डिंग कॉलेजेस तो सबसे पहले आप देख पाओ वो वीडियो। तो ramanujan college के बारे में करते हैं कैंपस टूर शुरू अपना। तो this is a building of campus that is Ramanujan College, जो कि delhi university का ही है। कुछ फोटोग्राफ्स आपके लिए कि जब आप जाओ ना कॉलेज यार, आपको याद आनी चाहिए यार, प्रत्यूष भैया ने मुझे फोटोज दिखाई थी, तो इसलिए मैं अपनी पीपीटी जो बनाता हूँ ना उसे पूरा समेशन करके रखता हूँ पूरा कैंपस का, कि फोटोज भी हो वहां पे, आपको बता पाऊँ एक्टिविटीज क्या क्या होती हैं, कल्चरल एक्टिविटीज क्या है, सोसाइटीज क्या है, क्लब्स क्या है, तो इन सब के बारे में मैं आपको इस वीडियो में पूरा बता दूंगा। सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ हाईलाइट्स के ऊपर कि भाई हाईलाइट्स इंपॉर्टेंट है। तो जान लो एक ब्रीफ में कॉलेज कब स्टैब्लिश हुआ था, कैसा है, कोएड है या पब्लिक है, कौन सा कॉलेज है। तो स्टैब्लिश हुआ था भाई ये 1958 में। टाइप इनका है पब्लिक यानी सरकारी कॉलेज है एंड कोएड कॉलेज है। एफिलिएशन University of Delhi से है। कहां पे लोकेटेड है भाई ये? CR Park main road, University of Delhi, block H, Kalkaji में ये लोकेटेड है। वेबसाइट जो इनकी ऑफिशियल है वो ऑफिशियल वेबसाइट है www.ramanujancollege.ac.in। Campus area सात एकड़, मतलब सात एकड़ों में पूरा इनका कैंपस फैला हुआ है। रैंकिंग इनकी निर्फ की है फोर्टी फर्स्ट। निर्फ एक बॉडी है सेंट्रल गवर्नमेंट की कह लो आप, जो रैंकिंग देती है। इसका फुल फॉर्म है national institute of ranking framework, ठीक है। ये रैंकिंग देती है हर कॉलेज को टॉप हंड्रेड, टॉप टू हंड्रेड में कि भाई किस नंबर पे क्या कौन सा कॉलेज है। पूरा स्टडी करेगी, तीन चार दिन उस कॉलेज में ही बताएगी उसे पूरा स्टडी करने के लिए, और उसके बाद सारा परख के उनको देती है रैंकिंग। तो भाई ramanujan college की पूरे इंडिया की उसमें रैंकिंग है फोर्टी फर्स्ट। बुरी भी नहीं है और बहुत अच्छी भी नहीं है कि फोर्टी फर्स्ट से भी आपकी ज्यादा रैंकिंग की, या कह लो आर फोर्टी एथ या सेकंड रैंक थर्ड रैंक की भी कॉलेज डीयू के अंडर में है। तो पहली प्रायोरिटी आपकी वो होनी चाहिए, उसके बाद ये जो इनका विजन है वो है discover, empower, transform, building a better world. Accreditation की बात किया जाए तो भाई नैक ने इनको ए प्लस प्लस दिया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। कनेक्टिविटी के बारे में तो समझ लो आप कि भाई अगर दिल्ली के नहीं हो तो पहुंचोगे कैसे। तो भाई नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है इनका कालका जी, नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है इनका ओल्ड दिल्ली, नियरेस्ट एयरपोर्ट है इनका Delhi airport. Admission procedure same है कि आपको सीयूईटी के मार्क्स के बेसिस पर ही यहाँ Admission मिलेगा। तो मैं इसे कट ऑफ के बारे में बात करूंगा आगे कि अगर दो हज़ार तेईस में सोच रहे हो कि कॉलेज आपको टारगेट करना है, यहाँ से पढ़ाई करनी है, तो आपको कितने मार्क्स मिनिमम स्कोर करने पड़ेंगे।
कोर्सेज जो यहाँ ऑफर्ड हुए हैं भाई वो है इनके यहाँ BCom honours, plain BCom, bachelor of management studies and BA political science. बाकी जो कोर्सेज हैं इनके यहाँ वो है हमारा BA honours Hindi, BA honours English and BSc statistics. BSc की बात करें तो भाई बीएससी में और कोर्सेज है, यानी कि मैथमेटिक्स भी है इनके यहाँ, कंप्यूटर साइंस भी है, बीए ऑनर्स में इनके अप्लाइड साइकोलॉजी भी है, साथ में फिलोसफी भी है। इनके बीए ऑनर्स की आखिरी ब्रांच है हमारी इकोनॉमिक्स। अगर बीए बी वोकेशनल की बात करें तो वोकेशनल कोर्सेज इनका है बैंकिंग ऑपरेशंस के एंड सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के। बीएससी की जो ऑनर्स डिग्री है वो इनके एनवायरमेंटल साइंस से मिल जाती है। तो इन टोटल इनके जो बीए प्रोग्राम्स हैं वो कुछ ये है, ठीक है, तेरह मल्टीपल फील्ड्स में, यानी कि मल्टीपल ब्रांचेस में। अब बात करते हैं कट ऑफ ट्रेंड्स की कि भाई 2022 और में कट ऑफ क्या ट्रेंड रहा है इस कॉलेज के लिए। तो भाई ये था इनका फर्स्ट कट ऑफ, ठीक है, जो कि 1 अक्टूबर 2021 में आया था, ठीक है। 2022 का कट ऑफ अब तो रिलीज नहीं हुआ है तो उसके बारे में बात नहीं करूंगा मैं, बट हाँ 2022 का मैं जब कट ऑफ को पूरा एनालाइज कर लूंगा ना, I make a summation video कि भाई जिसमें मैं डीयू के टॉप 15 या टॉप 20 कॉलेज के बारे में बात करूंगा कि उनका कट ऑफ ट्रेंड क्या रहा है, कितना कट ऑफ गया है फर्स्ट राउंड में, कितना कट ऑफ गया उनके स्पॉट राउंड तक, कि आपको लग जाएगा आइडिया 2023 की प्रिपरेशन के लिए। फिलहाल अगर हम 2021 की बात करें तो 21-22 में कट ऑफ कुछ इस हिसाब से था, ठीक है। ये था इनका फोर्थ कट ऑफ। ये कट ऑफ मैं ये नहीं कहूंगा यार कि ये कट ऑफ आपके लिए बिल्कुल मेजरली इंपॉर्टेंट है, 2021 का था, 2021 से 22 में ना जमीन आसमान का डिफरेंस आ गया है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट तब होगा जब मैं लेकर आऊंगा आपके लिए एक और वीडियो जहां मैं बात करूंगा 2022 से कट ऑफ के ऊपर। एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम जो इनका होता है वो भी आप जान लो भाई कि इनके यहाँ कोर्सेज बहुत सारे हैं जो कि 2 महीने के हैं, 3 महीने के सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं, वो कुछ ये है। They have certificate course digital marketing, data science, human rights, financial planning, MS of essentials. यहाँ पे लिखा हुआ ड्यूरेशन की भाई ये सर्टिफिकेट कोर्स 2 महीने का, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम है 1 महीने का, ये एड ऑन कोर्स है 1 महीने का, यूजीसी स्पॉन्सर सर्टिफिकेट कोर्स है, ये शॉर्ट टर्म कोर्स 6 महीने का, एंड ये सर्टिफिकेट कोर्स है। सीट मैट्रिक्स के बारे में बात करें, हाँ ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि सीट तो भाई जितनी उस समय 2021 में भाई 22 में होगी, भाई 23 में होगी सीट मैट्रिक्स। सीट मैट्रिक्स का मतलब कितनी सीट्स है इस कॉलेज के अंदर अलग अलग कोर्सेज में जो ये delhi university में let's say dedicate करते हैं कि यार मैं डीयू में ना इतनी सीट्स पर Admission लूंगा through your CUET score card, ठीक है। तो मैं बीए प्रोग्राम का बात किया जाए जो इनके 13 बीए प्रोग्राम है, इनका ये सीट मैट्रिक्स है, ठीक है, फॉर जनरल ले लो, एससी एसटी ओबीसी, ठीक है। जो इनका बीकॉम है, बीएससी है और वोकेशनल है, उसमें टोटल इनकी इतनी सीट्स है। अब मैं बात करूं टोटल सीट्स के बारे में तो भाई इनके यहाँ टोटल सीट्स है 1199, यानी कि 1200 सीट्स है, जो अपनी 70,000 सीट्स है डीयू में, 70,000 में 1200 सीट हमारी ramanujan college की है।
सीट मैट्रिक्स और ईसी कैटेगरी उनके लिए है सीट मैट्रिक्स, ठीक है। Seat matrix for sports category, मतलब मैंने बांट दिया यहाँ पे हर कैटेगरी के ऊपर भी कितनी सीट्स इनके पास होती है। अब फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात कर ले तो भाई सरकारी कॉलेज है, ऑब्वियसली फीस कम होगी, बट हाँ एक और चीज, इसकी फीस उतनी कम नहीं है अगर हम बाकी जो डी कॉलेजेस है उसकी कंपैरिजन करें तो। बाकी जो डी कॉलेजेस है उनकी फीस अराउंड बारह हजार से सोलह हजार तक ही होती है, ठीक है। बट यहाँ जो इनकी फीस है वो बाईस हजार भी गई है, पच्चीस भी गई है, थर्टी थ्री थाउजेंड भी गई है। तो फीस यहाँ पे ज्यादा गई है, ठीक है, मतलब इनकी फीस ज्यादा है as compare to other college of DU. तो थोड़ा फाइनेंशियल का देख परख के यहाँ पे Admission लीजिएगा। इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात कर ले भाई कि आप कॉलेज में चार तीन साल बताओगे अपने, अब तीन साल इंफ्रा कैसा है कॉलेज का उसके बाद में आपको पता होना चाहिए। तो भाई इनका जो बिल्डिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कुछ ऐसा है कि they have a state of art building है, इनका क्लीन एंड ग्रीन कैंपस है, solar panel, waste water harvesting plant भी है इनके यहाँ, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट भी है, साथ में uninterrupted electricity and water supply है, सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल मशीन भी है जिनको ये लोग इको मैन कहते हैं। इसके साथ साथ इनके पास multipurpose fully AC conference room है, फैकल्टी का रीडिंग लॉन्ज है, फुली इक्विप्ड मेडिकल रूम है, कैंटीन एक्टिविटी रूम और साथ में इंडोर जिम भी है, indoor gym cum sports room. IT facilities क्या है इनके, यानी टेक फैसिलिटीज क्या है, तो इनके पास a private on prem cloud with Kubernetes multi cluster है, सपोर्ट है इनका, in house learning management system है, सीएमएस होस्टेड है जो, they have an on private cloud, साथ में इनका मीडिया लैब भी है और साथ में private 5G core, orchestra, access gateway and 5G software भी है। बाकी टेक का बात की जाए तो एक रोबोटिक्स लैब है, साइकोलॉजी लैब है, कैंपस वाइड वाईफाई कनेक्टिविटी है, आईसीटी इनेबल्ड स्मार्ट क्लासरूम्स भी है with projectors. This is the whole photograph कि भाई का गार्डन कैसा है, इनकी पढ़ाई कैसी होती है प्रोजेक्टर के साथ, वो देख लीजिए आप। This is a library और जो इनका जिम है एंड जो इनका ओपन कैंपस है। सेंटर्स एंड सेल्स के बारे में बात किया जाए तो इनकी आंथा प्रेरणा सेल है जो एम करता है प्लेटफॉर्म देने का स्टूडेंट्स को कि उनके इनोवेटिव आइडियाज को इंप्लीमेंट करने के प्लेटफॉर्म मिल जाए। उसके बाद इनका centre for ethics and values है, centre for human rights environmental studies भी है। Then they have multiple centres है यार, रोबोटिक्स सेंटर है इनके यहाँ, सोशल इनोवेशन का भी सेंटर है। Then इनका डीडीयू का कौशल केंद्र है, इक्वल अपॉर्चुनिटी सेंटर है। अब डीडीयू का कौशल केंद्र क्या है भाई? The college is offering bachelors of vocational courses in banking operations under the banking and financial service sector and software development industry. जो इनका वोकेशनल Course है दो वाले, बैंकिंग और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, वो ये करवाते हैं अपने डीडीयू कौशल केंद्र के अंतर्गत। इनके पास साथ में एक नॉर्थ ईस्ट का स्टूडेंट सेल भी है, ये मेजोरिटी ना आपको हर कॉलेज में मिल जाएगा इनके नॉर्थ ईस्ट का स्टूडेंट सेल। इसके बाद Placement सेल है, Ramanujan centre for applied mathematics and research भी है। उसके बाद युवा चैप्टर है इनका, रिसर्च डेवलपमेंट सर्विसेज है, टीचिंग का लर्निंग सेंटर है, स्कूल ऑफ हैप्पीनेस भी इनका है।
ट्रस्ट है यानी कि centre for entrepreneurship, women development cell भी है। अब भाई मैंने बता दिया आपको सेंटर्स जो कि थोड़े बहुत एकेडमिक्स से रिलेटेड थे। अब मैं बात करूंगा इनकी आप फन एक्टिविटीज क्या क्या होती है। जो फन एक्टिविटी यानी कि सोसाइटीज क्या है that are related to all sort of fun element. तो इनके यहाँ ब्रश स्ट्रोक्स है जो कि फाइन आर्ट सोसाइटी है, they have जज्बा जो कि थिएटर सोसाइटी है, they have national cadet corps यानी कि एनसीसी, एनएसएस है इनके यहाँ, इनएक्टिस रामानुजन है, फर्स्ट कट है, they have outreach programme committee, Panache है जो कि एक फैशन सोसाइटी है, प्रमाण है जो कि एक क्विज सोसाइटी है, then they have Ramanujan Bhangra society भी इनके यहाँ है, then Rotaract club भी है इनके यहाँ, then they have the music society जिसका नाम रखा गया है शिवा रंजनी, टार्क है इनके यहाँ जो कि इंग्लिश और हिंदी की डिबेट सोसाइटी है, तत्व है, then dance न्यूलिक सोसाइटी भी है। बाकी जो कुछ सोसाइटीज है वो गर्ल अप हो गया और लायाताल। अब कॉलेज में क्या एनुअल इवेंट्स होते हैं भाई, अकेडमी के साथ मस्ती भी जरूरी है, तो भाई जान लो एनुअल इवेंट भी इनके। तो भाई इनके एक फाउंडेशन डे होता है जिस दिन एक कॉलेज फाउंडेड हुआ था। Then they have cultural fest जो हर साल होता है जिसका नाम है हमारा जोश। Then they have annual athletics day, उसके बाद इनके एक एनुअल डे भी होता है साल में। एलुमनाई मीट्स भी इनके समय समय प्लान अप होती रहती है। आलोक तीर्था जो कि एनुअल कॉलेज मैगजीन है इनकी। Then they have placements, थोड़ा Placement इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपको डिपेंड करता है आरओआई, जो इनकी फीस है बाईस हजार या छब्बीस हजार एक साल की, आपको वहां से आरओआई कैसा मिलेगा। तो भाई इनका जो स्टूडेंट Placement हुआ था वो हुआ था 427 बच्चों का Placement, जिसमें 18 लाख गया था हाईएस्ट पैकेज, मीडियम पैकेज था 5.24 एलपीए, टोटल इंटर्नशिप मिली है 340 से ज्यादा लोगों को। और टॉप रिक्रूटर जो इनके रहे हैं वो थे इनके D Shaw, KPMG, Mahindra, Wipro and TCS. Awards and scholarship क्या आप अवेल कर सकते हो यहाँ पर, तो they have these sort of scholarship भाई, 13 स्कॉलरशिप्स है। अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आ रहे हो, इनके सेल में जाओ स्कॉलरशिप की, वहां जाकर समझो सारे स्कॉलरशिप्स और अगर क्राइटेरिया क्या है वो मैंने मेंशन कर दिया है। Take the screenshot of this, अगर आपके काम आ सकता है अगर आप कॉल टारगेट कर रहे हो, ठीक है। तो they have around 13 scholarships जो कि एक स्मिथ खजाना देवी जैन मेमोरियल स्कॉलरशिप है, सुदेश कुमार शर्मा स्कॉलरशिप है, कमला किशोरी स्कॉलरशिप भी है। तो क्या है क्राइटेरिया इनका वो देख लेना भाई कि मेनली क्राइटेरिया सब होने वाले हैं कि आपने हाईएस्ट मार्क्स स्कोर किया हो सेमेस्टर या साल में तो आप ये स्कॉलरशिप अवेल कर सकते हो, ठीक है। ये बाकी की scholarship in total they have 23 scholarships for students that you can avail. Criteria अच्छे समझ लो, ठीक है। रिव्यू के बारे में बात किया जाए, जो इनके बच्चों ने रिव्यू दिया है, जो आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो गुड इंफ्रास्ट्रक्चर है, Placement रिकॉर्ड सेटिस्फैक्टरी है, ranking is also good, lots of skill enhancement facilities offered within the college, societies facilities वो भी बाकी अच्छी है। वैसे कॉलेज जितना अंडररेटेड है उत, उतना होना नहीं चाहिए। सब कुछ तो है यहाँ अच्छा कॉलेज ओवरऑल, क्योंकि ओवरऑल की बात करूँ यार, सोसाइटी भी अच्छी है यहाँ की, क्लब्स भी अच्छे हैं इनके, और साथ में Placement भी अच्छा है, बच्चों का एक let's say category भी अच्छी है कि हाँ क्रीमी लेयर बच्चे भी यहाँ पे आते हैं। बट हाँ ये कॉलेज थोड़ा ड्यू में अंडर रेटेड है, बट पता नहीं क्यों, क्योंकि यहाँ पे ऑलमोस्ट हर चीज़ तो अच्छी है। और तो देख लीजिए फोटोग्राफ्स इस कॉलेज की जहां आप सोच रहे हो पढ़ाई करने का। This was all about Ramanujan College जो कि delhi university में आता है। आपको अच्छी लगी वीडियो यार लाइक करो, शेयर करो और कमेंट भी करना, and don't forget subscribe our channel Studentkhabri. Thank you so much for watching.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.